दोस्तों, स्वागत है आप सभी का लर्निंग हब में। आज हम देखने वाले हैं कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन के विषय में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। कांग्रेस का रामगढ़ अधिवेशन जो कि 1940 ईस्वी में हुआ था। रामगढ़ अधिवेशन, एक मिनट, रामगढ़ अधिवेशन झारखंड की धरती पर संपन्न होने वाला कांग्रेस का पहला एवं एकमात्र अधिवेशन था। उन्नीस में देश की स्वतंत्रता प्राप्ति तक की बात की जा रही है, आगे फ्यूचर में होगा उसकी बात नहीं हो रही है। तो रामगढ़ अधिवेशन झारखंड की धरती पर संपन्न होने वाला कांग्रेस का पहला और पहला और एकमात्र अधिवेशन था। इस अधिवेशन का आयोजन 19 से 20 मार्च 1940 तक, एकदम ध्यान से इस डेट को भी याद कर लीजिए, ईयर ना नहीं सिर्फ आपको याद करना ईयर, बल्कि मंथ और डेट भी याद करना है, क्योंकि जेपीएससी के एग्जाम्स में पूछी जाती है डेट भी। 19 से 20 मार्च 1940 तक हुआ था। यह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तिरपनवां अधिवेशन था। यह कांग्रेस का तिरपनवां वार्षिक अधिवेशन था, जिसका आयोजन हजारीबाग जिला अंतर्गत रामगढ़ में हुआ था। अभी रामगढ़ जो है अलग जिला है, लेकिन उस समय हजारीबाग के अंतर्गत आता था। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की अध्यक्षता में संपन्न हुआ था। ये भी फैक्ट याद करिए। इस अधिवेशन में जेबी कृपलानी द्वारा प्रस्तावित सत्याग्रह संबंधित प्रस्ताव पारित किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तिरपनवें अधिवेशन का आयोजन 19 से 20 मार्च 1940 अधिवेशन में ये कांग्रेस का तिरपनवां अधिवेशन था और इसके अध्यक्ष थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। और इस अधिवेशन में जेबी कृपलानी ने जो सत्याग्रह से संबंधित प्रस्ताव पारित किया था। अब हम इसे सेम चीज़ है, लेकिन कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट और भी है, जैसे कि अध्यक्ष पूछा जाए तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। स्वागत समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। स्वागत समिति के उपाध्यक्ष थे श्री कृष्ण सिंह और सैयद महमूद। स्वागत समिति के महासचिव थे श्री अनुग्रह नारायण सिंह। स्वागत समिति के पदाधिकारी और अंबिका कांत सिंह। प्रचार पदाधिकारी कौन थे? ज्ञान चंद्र सोढ़ी। प्रमुख स्वयं सेविकाएं सरला देवी, कुमारी इंद्रमती, जुनाज कुमारी, तारा पटवर्धन, प्रेमा कंटक, भ्योजो भटवरकर। ये सभी जो थे वो स्वयं सेविकाएं थी। और ये सारी देख लीजिए, एक नज़र घुमाकर देख लीजिए, क्योंकि अगर आपसे पूछा जाए तो आप ऑप्शन से भी कर सकते हैं इसे। इम्पॉर्टेंट फैक्ट, इस अधिवेशन के दौरान सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में अखिल भारतीय समझौता विरोधी सम्मेलन का आयोजन किया गया था। फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन इसी अधिवेशन के दौरान किया गया था। प्रसिद्ध नेता एम एन राय ने इसी अधिवेशन में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की आधारशिला रखी थी। देखिए, क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि ये और फॉरवर्ड ब्लॉक के विषय में भी पूछा जा चुका है कि कौन से अधिवेशन के दौरान इसकी इसका गठन किया गया था। तो फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन इसी अधिवेशन के दौरान और प्रसिद्ध नेता एम एन राय ने इसी अधिवेशन के दौरान रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की आधारशिला रखी थी। अधिवेशन के दौरान रामगढ़ में कांग्रेस के मुख्य द्वार का नाम क्या था? ये दोनों पूछा जा चुका है क्वेश्चन। मुख्य द्वार का नाम था बिरसा मुंडा द्वार और सभा स्थल का नाम था मजहर नगर। ध्यान से इसको नोट कर लीजिए, कांग्रेस के मुख्य द्वार का नाम बिरसा मुंडा द्वार और सभा स्थल का नाम मजहर नगर रखा गया था। इस अधिवेशन से पूर्व गांधी जी द्वारा 14 मार्च 1940 को रामगढ़ में खादी ग्रामोद्योग का शुभारंभ किया गया था। 17 से 19 मार्च तक कांग्रेस विषय निर्वाचनी समिति की बैठक आयोजित की गई थी, जिस बैठक से पहले पहले दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा भारत तथा विश्व संकट पर मुख्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इस प्रस्ताव का अनुमोदन किया। रामगढ़ अधिवेशन में भाग लेने वाले, लेने के लिए पलामू के अनेक टाना भगत पैदल चलकर रामगढ़ पहुँचे थे। देखिए, पलामू से पैदल चलकर रामगढ़ पहुँचे थे। इनमें प्रमुख कौन थे? लाला भगत, सोमा भगत, विश्वामित्र भगत और कविया भगत। इन इन टाना भक्तों का भी नाम आप जो है नोट कर लीजिए, ये मेंस में भी आपको काम आएगा। टाना भगत आंदोलन के विषय में कुछ लिखना हो तो। ताना भक्तों ने गांधी जी को चार सौ रुपये की थाली भेंट की थी, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। ताना भक्तों ने गांधी जी को चार सौ रुपये की थाली भेंट की। अब हम देख लेते हैं कांग्रेस अधिवेशन से, कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तिरपनवां अधिवेशन निम्नलिखित में से किस राज्य में आयोजित किया गया था? तो वो था झारखंड राज्य। नेक्स्ट है, दूसरा प्रश्न है, झारखंड के रामगढ़ अधिवेशन कब से कब तक कांग्रेस के एकमात्र अधिवेशन आयोजित किया गया था झारखंड के रामगढ़ में? तो देखिए, डेट याद करना था आपको, मैंने कहा 19 से 20 मार्च 1940। नेक्स्ट है, कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन झारखंड के किस स्थान पर आयोजित किया गया था? रामगढ़ में। चौथा नंबर प्रश्न है, झारखंड के रामगढ़ में कांग्रेस के एकमात्र अधिवेशन का आयोजन किया गया था जो कि था तिरपनवां। झारखंड में 1940 में आयोजित कांग्रेस के तिरपनवें अधिवेशन की अध्यक्षता की थी अबुल कलाम आजाद ने। रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन में निम्न में से किस व्यक्ति ने सत्याग्रह संबंधित प्रस्ताव प्रस्तुत किया था? तो ये जे बी कृपलानी ने प्रस्तुत किया था। नेक्स्ट है, 1940 ईस्वी में रामगढ़ के कांग्रेसी अधिवेशन के दौरान निम्नलिखित में से किसने अखिल भारतीय समझौता विरोधी सम्मेलन का आयोजित किया था? सुभाष चंद्र बोस ने।
झारखंड के रामगढ़ में कांग्रेस के एकमात्र अधिवेशन के दौरान निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय संस्था का गठन किया गया था? तो होम सॉरी, फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया गया था सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। नेक्स्ट है दोस्तों 1940 में रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन के दौरान निम्नलिखित में से किस पार्टी की आधारशिला रखी गई थी? Radical democratic party M N Roy के द्वारा। तो दोस्तों, वीडियो यहीं समाप्त होता है। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।